माता रानी की जय हो दोस्तों। मैं आशा करती हूं कि आप सभी स्वस्थ और सहकुशल होंगे। दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपके जीवन में आने वाली समस्याओं को दूर करने के लिए एक आसान सा टोटका बताने जा रहे हैं, जो कि लाखों बार आजमाया गया है तथा सिद्धि प्राप्त है, जिसकी मदद से आप किसी भी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं और उससे अपना मनचाहा कार्य करवा सकते हैं। इस टोटके में प्रयोग होने वाली वस्तुएं बहुत ही आसानी से आपके पास उपलब्ध होंगी। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कौवे के पंख से वशीकरण की विधि। दोस्तों, ये मान्यता है कि जब कौवा हमारे घर की दीवार पर बैठकर आवाज लगाता है तो उस दिन कोई मेहमान आपके घर में आएगा और कौवे से नजर उतारने की भी अनेक मान्यताएं हमारे देश में हैं। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप कौवे के पंख के प्रयोग से किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताती हूं कि कौवे के पंख और सिंदूर से आप कैसे किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं। आपको इस विधि को मंगलवार को रात्रि के समय करना है। इसके लिए आपको सबसे पहले सभी सामग्री को इकट्ठा करके आसन लगाकर बैठ जाना है। बैठने के बाद आपको पांच मिनट के लिए ध्यान करना है। आपको बस उस व्यक्ति के बारे में ही सोचते हुए ध्यान करना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। ऐसा करने के बाद आपको अब कौवे के पंख को साफ पानी से और फिर दूध से धोना है। दोस्तों, ध्यान रहे कि कौवे का पंख एकदम ताजा और साफ सुथरा हो, कहीं से कटा फटा ना हो। अब आपको उस व्यक्ति का नाम लाल मार्कर से एक कागज पर लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। इसके साथ उसकी मां का नाम भी आपको लिखना है। अब नीचे स्वास्तिक का चिन्ह बना लेना है और फिर अपना और अपनी माता का नाम लिखना है। अब आपको इस पंख से सिंदूर उठाना है और इसे नाम लिखे हुए स्थान पर गिराना है। अब आप पंख से सिंदूर को गिरा रहे होंगे तब आपको एक सिद्ध मंत्र का जाप करना है जो हम आपको बताने जा रहे हैं। मंत्र कुछ इस प्रकार है: ओम हिम हिम कनु मन चित वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। अब आपको इस कागज को अच्छे से मोड़कर छोटा कर लेना है। अब आपको अगली सुबह उठकर नाम लिखे कागज को एक काले धागे से सात बार बांध लेना है और पंख के साथ इसे।